देश के financial health का लेखा जोखा यानी budget एक फरवरी 2024 यानी कल से पेश होने जा रहा है इस दिन संसद में कई बड़े ऐलान होंगे तो वही देश में इस तारीख से कई बड़े बदलाव भी हो जाएंगे अब आपको आईए बताते हैं कि कल से क्या कुछ बदलने वाला है जो कि आपके रोजाना जिंदगी में पेश होगा इनमें LPG के दाम की सबसे पहले बात करेंगे LPG प्राइस से लेकर Fast Tech के जरीए पैसे ट्रांसफर करने के नियम शामिल है जो कि कल से बदल जाएंगे और इसका सीधा असर आपकी जिंदगी पर पड़ेगा आईए आपको ऐसे ही छे बड़े बदलाओ के बारे में बताते हैं बजट वाले दिन जहां पूरे देश की निगाहें वित्तमंत्री निर्मला सीतारमन के बजट भाशन पर होगी तो इसकी शुरुवास से पहले LPG की कीमतों में होने वाली बदलाओ पर भी नजरे रहेंगी हर मैने की पहली तारी को ओयल मार्केटिंग कमपनिया LPG सिलेंडर की कीमतों में बदलाओ करती है सिलेंडर की केमतों में बदलाओ आम आदमी के बजट में उतार चड़ाओ करता है देखने वाली बात होगी कि बजट के दिन LPG पर राहत मिलती है या फिर एक बड़ा जटका मिलता है और आज के समय में एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसे भेजने के लिए कस्टमर्स को बैंक के चक्कर नहीं लगाने पड़ते बलकि घर बैठे मोबाइल पर एक क्लिक से ही काम जट से हो जाता है यानि कि आप IMPS, मनी फ्रांसफर, बहतर विकल के तौर पर देखते हैं कल से जो दूसरा बड़ा बदलाओ होने जा रहा है एक फरवरी 2024 से होने वाले बदलाओ के तहत यूजर्स सिर्फ रिसीवर के मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट का नाम जोड़कर IMPS के जरिये पैसे ट्रांसफर कर पाएंगे नाशनल पेमिंट्स कॉर्परेशन आफ इंडिया के मताबिक अब इसमें लाभार्ती और IFSC कोड की भी जरूरत नहीं पड़ेगी पैंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण ने जनवरी में एक मास्टर सर्कुलर जारी किया है जिसमें राष्ट्य पैंशन प्रणाली के तहट निवेश किये गए धन की आंशिक निकासी के लिए दिशा निर्देश अब दिये गए है पेंशन निकाये ने ये स्पष्ट किया है कि ग्राहक केवल पहले घर की खरीद या निर्मान के लिए आंशिक निकासी कर सकते हैं ये नियम भी एक फरवरी से लागू कर दिया जाएगा इसके अलावा भारतिय राष्ट्य राजमा प्राधिकरण ने कहा है कि बिना केवाईसी वाले सभी फास्टैक को 31 जन्वरी के बाद निश्क्रिय कर दिया जाएगा एक फरवरी को यूजर्स को ये तै करना होगा कि उनके फास्टैक के लिए केवाईसी पूरा हो चुका है धनलक्षमी 444 दिन कहा जाता है उसकी अंतिमतिती भी 31 जन्वरी 2024 है बैंक ने अंतिमतिती 30 नवंबर 2023 से बढ़ा कर इस 31 जन्वरी 2024 कर दी थी ऐसे में FD में पैसा लगाने वाले इसमें निवेश कर सकते हैं इसमें FD के अबधी 444 दिन है और ब्यास दर 7.4 फीस दी और सुपर सीनियर के लिए 8.05 फीस दी है होम लोन पर प्रोसेसिंग फीस और रियायतों की भी अंतिमतिती 31 जन्वरी 2024 है भार्टे रिजर्व बैंक फरवरी में वितवर्ष 2023 सीरीज में सौवरन गोल बॉंड की अंतिम किष्ट भी जारी करेगा आपको बता दें कि SGB 2023 सीरीज चार बारा फरवरी को खुलेगी और सो के लिए केंद्रे बैंक ने सोने का नियम मोल्य 6,199 रुपे प्रती ग्राम तह कर दिया था तो ये तमाम नियम हैं जो कल से बदल सकते हैं और कल नए नियम आएंगे भी तो इस पर नजर बनाए रखिएगा और हम भी आपको इससे जुड़ी हुई अपडेट देंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें